कि नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी टीवी 24 नीज चैनल और मैं हूं आपके साथ सरा हुसेन आईए देखते हैं तैसी रिपोर्टर आवाद राम सिंग के साथ अगरी आप देखते विंफे राजर कुमार की कवरेच फधे पुर्ज़ली के थाना थ्रियाओं शेत्र taiyaas शेत्र सक्षियां ग्राम सबा का दूसरे दिन भी धर्ब परिवर्तन कराने वाले लोगों की गृफतारी नहीं होने से गाउवालु ने इंदू परिवार मिलकर एक पंचायत की जिसमें गाउवालु ने ये बात रखिये कि हिंदू गरीब परिवार है लेकिन अपने धर्म के प्रत जागरू को रिमानदार है जिसकी मदद कर थाना का घिराव किया जाएगा आप लोगों को बता दे कि गाउं में प्रधान देवेंद सिंग ने कहा है कि हम लोगों ने उन लोगों को इस गाउं की पंचायत में बुलवाया गया लेकिन वो आने से मना कर दिया और कहा कि वो जमाना गया जब पंचायत होती थी और फोन सब्सक्राइब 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 कि अपना धनकप लोबन देका प्रेडिट कर रहे थे सब्सक्राइब कर रहेंगे तो सरकार आएगी हमारी तो हो कर देंगे रहने नहीं दिखाने आप आजए हमारे धर में रहेंगे जदा सखी रहेंगे किसे की गिराप्तारी हुई अभी तरिफ 들어오क आपतार नहीं भी है कि आजाते की मतलु मुसलिम से हमारे में हिंदू से मुसलिम मैं आजाओ आप है हुआ अरो हमें अमव Mehl अगर दिक्कत होगी तो अम तुब्हे पैसा देंगे फुल मदद आपको नाम किया गुडिया नाम आपकी असबरन के नाम मैं देवन सिंग ग्राम पल जाए सकते हूं हमारे ग्राम के यह राम गुपाल है इनको इनके ही पडोस के रहने वाली जाबित पुत्र नसीर सफीक पुत्र जाबित नफीस पुत्र अनीश कई महीनों से यह पैसो का लालच संपरदायक सामान देकर धर्म परिवर्तन करने का द इसमें यह भयवश अभी तक किसी से नहीं बताये थे तीन-चार दिन पहले यह ग्राम पंचायत के आम नागरिकों तक जब यह बात पहली बात पहलने के बाद ने गाउंवालों ने एक बैठक की उस बैठक में यह निड़ा लिये कि ठाने चलकर इसकी सूचना देते हैं उसके उपरांत बिस हिंदू परिशत के कार करता हूं दायत धारी पदादिकारियों को हमने सोचना दी कि यह हमारे गाव में सड़ेंद्र चल रहा है जिसमें वो लोग मौके पर आये और जाच की जाच करने के बाद में वो ग्राम पंचायत के जो थाने जाने वाले लोग थे जिनके कान में यह आवास दी कि यह संपरदायक सड़ेंद्र चल रहा है धर्म परिवर्तन का हिंदू से मुस्लिम बनाने का सड़ेंद्र कर रहे हैं तो ग्राम पंचायत के लोग प्लस बिस हिं प्रातना पत्र दिया प्रातना पत्र में अभी तक कोई ठोस कारवाई नहीं हुई है जिससे कि इनके अंदर भय ब्याप्त है शायद ऐसा आगे चलता रहेगा तो यह तो बिलकुल जो है बेसहारा हो जाएंगे बेसहारा के साथ साथ यह बहुत परहसान है इस विशाय को लेक के आम जन्मानस से सायोग चाहते हैं हम भी ग्राम पंचात वासी चाहते हैं कि कड़ी से कड़ी कारवाई करके उन मुझ्जिमों को